अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमने अपनी एक्सरसाइज करनी है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। सबसे पहले आपके देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ क्या है। उसने उसमें मांगा है मीन। मीन का सिंपल फार्मूला आप लोगों को आता है, ठीक है। फिर भी आप ये देखो मैंने इसको सॉल्व करके रखा हुआ है, वहाँ से आप लोग देखें। ये देखें क्वेश्चन नंबर वन है, उसमें मीन आपके पास सिंपल निकालना था। मैंने क्वेश्चंस पूरे सॉल्व नहीं किए हुए हैं, आप लोगों ने खुद सॉल्व करके चेक करने हैं। मैंने उसके हिंट लिखे हुए हैं सारे, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। सिंपल जितनी ऑब्जर्वेशंस आपको दी हुई हैं आपके क्वेश्चन में, आप लोग क्या करोगे, उसे सबको ऐड करोगे और जितनी नंबर ऑफ आपकी ऑब्जर्वेशंस हैं उससे डिवाइड कर दोगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू बिल्कुल ऊपर वाले की तरह है। किस तरह से, ये ए बी सी डी जो है आपने इसको नहीं देखना, इससे नीचे जो आपके पास इनकम लिखी हुई है, जो आपको प्राइजेज नंबर्स दिए हुए हैं, उसे आपने ऐड करना है और डिवाइड करना है, ठीक है। उसके बाद आपके पास आ गया है question number three. Question number three में आपको कहता है compute the mean of following sample value, जिसमें आपकी ये वैल्यूज़ दी हुई हैं one point three seven, three point six, four point one five, ये वैल्यूज़ दी हुई हैं। इसमें उसने कहा है पहले आपने निकालना है मीन, फिर उसमें उसने कहा है show that the sum of deviations of the value from their mean is zero. अब ये किस तरह से निकलता है, ये देखो सारा मैंने ये सॉल्व किया हुआ है। यहाँ पर देखो सबसे पहले मैंने मीन निकाला। मीन कैसे निकाला, जितनी एक्स की वैल्यूज़ थी उन्हें ऐड किया, ऐड करने के बाद मैंने उसे फाइव पे डिवाइड कर दी क्योंकि फाइव वैल्यूज़ थी, ठीक। आगे निकालना था सम ऑफ डेविएशन, तो आपने क्या किया, जो आपका मीन निकला हुआ था आपने उसे हर वैल्यू में से माइनस कर लिया। जब आपने उसे हर वैल्यू में से माइनस किया आपके पास आंसर आ जाएगा जिसमें नेगेटिव वैल्यूज़ भी होंगी, पॉजिटिव वैल्यूज़ भी होंगी। फिर आप उसे जब कैलकुलेट कर लोगे तो वो आपके पास इक्वल टू ज़ीरो आंसर आएगा, ठीक है। अब इसी का बी पार्ट है आपके पास, इसका बी पार्ट है, उसमें इन्होंने कहा, अब इसका देखें आप लोग बी पार्ट है। बी पार्ट पे इन्होंने वाई की वैल्यूज़ दी हैं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कहा show that y bar, y की वैल्यू जो है वो फाइंड करनी, एक्स की वैल्यूज़ दी हैं। उन्होंने फिर कहा कि y bar which is equal to ten minus four x bar. अब सबसे पहले क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले हम इसमें एक्स बार फाइंड करेंगे। एक्स बार फाइंड करेंगे, जितनी वैल्यूज़ हैं नेगेटिव हैं पॉजिटिव उन सबको ऐड करेंगे, नंबर ऑफ वैल्यूज़ पे डिवाइड करेंगे। यहाँ एक्स बार आपका आया वन, देन आपके पास इसने आपको इक्वेशन दी थी कि वाई बार किसके बराबर है, वाई बार आपके पास बराबर है टेन माइनस फोर इंटू जो है एक्स बार है, तो आपने वहाँ पर एक्स बार की वैल्यू डाली, सिंप्लीफाई किया तो आपके पास वाई बार का जो आंसर है वो क्या आ गया आपके पास, वो आया है आपके पास सिक्स, ठीक है। अब ये दोनों वैल्यूज़ आ गई। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको इसने क्या दिया, इसने कहा है आपके पास the reciprocal of eleven values of x are given below. अब आपको उसने कहा है calculate the arithmetic mean of x, उसने रेसिप्रोकल का नहीं निकालने का, आप क्या करोगे, जितनी आपकी रेसिप्रोकल वैल्यूज़ हैं उन्हें कन्वर्ट करोगे एक्स में। किस तरह से, सारी वैल्यूज़ को वन से डिवाइड करते जाओगे, आपके पास वैल्यूज़ आते जाएंगे। जैसे यहाँ पर किया हुआ मैंने twenty, twenty two point zero two, twenty five up to so सारी वैल्यूज़ को आप इसी तरह लिखोगे, सॉल्व करोगे, फिर उसे कैलकुलेट करके सिंपल मीन का फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व करोगे, ठीक है।
आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number five. Question number five में आपको सारी वैल्यूज़ का लॉग दिया हुआ है। सबसे पहले आप क्या करोगे, ये लॉग वाली वैल्यूज़ का एंटी लॉग लोगे। एंटी लॉग लेने से आपके पास x की वैल्यूज़ आ जाएंगी। फिर जो x की वैल्यूज़ आएंगी आप उन्हें ऐड करोगे और जितनी नंबर ऑफ वैल्यूज़ है उससे डिवाइड करोगे। ठीक है, यहाँ तक हो गए हमारे पांच सवाल। अब हम चलते हैं छठे सवाल पे। ये अभी हमने बिल्कुल सेम एज इट इज़ एक एग्जांपल ऐसी की थी जिसमें हमें मीन गिवन था और एन गिवन था, फिर उसमें से कोई इनकरेक्ट वैल्यूज़ थी और उसके बाद करेक्ट वैल्यूज़ थी। तो आपने इसको कैसे सॉल्व किया था? सबसे पहले क्या किया आपने इसमें, आप अपना क्वेश्चन देखो उसके हिसाब से। A student calculate the value of mean as twenty from twenty five observation. Twenty उसका मीन आया कितनी, ट्वेंटी फाइव ऑब्जर्वेशन से। फिर उसने क्या किया, उसने डिस्कवर किया at time of checking that had copied down two values as seven and eighteen. उसने दो दफ़ा इसमें क्या किया है, जो कॉपीड कर दिए सेवन और एटीन है, जबकि आपके पास जो करेक्ट वैल्यूज़ थी वो थर्टीन और सेवनटीन थी। तो आपके पास ये इनकरेक्ट वैल्यू सेवन और एटीन हो गई और करेक्ट वैल्यू थर्टीन और सेवनटीन होगी। तो आपने क्या किया, इसको सिंप्लीफाई कर लिया, X bar which is equal to summation X over N. अब एक्स बार क्या था ट्वेंटी, एन था आपके पास ट्वेंटी फाइव। यहाँ से आपने निकाला समेशन एक्स, ठीक है। देन आपने इसको आगे कैलकुलेट करना है किस तरह से। आगे क्या किया आपने, ये इसको लगाया फार्मूला, करेक्ट वैल्यूज़ जो थी उनको ऐड किया, इनकरेक्ट वैल्यूज़ को माइनस किया, उसके बाद आपने करेक्ट एक्स बार निकाल लिया इसमें से, ठीक है, ये जैसे हुआ हुआ देखो। नेक्स्ट आपके पास है question number seven. Question number seven मैंने यहाँ सॉल्व नहीं किया हुआ। अब आपके पास पीछे एक एग्जाम्पल दी हुई थी जिसमें आपने summation X plus A divide by N plus one वाला फार्मूला लगाया था, ये उसी तरह से होना है। इन्होंने क्या दिया है कि ten values, the mean of ten numbers is eight, ten values का जो मीन है वो एट आया आपके पास, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया है कि अलेवेंथ वैल्यूज ने कहा एक इंक्लूड ही, जब अलेवेंथ वैल्यू आएगी तो मीन जो है वो आपके पास क्या होगा, वो नाइन हो जाएगा और एन आपके पास अलेवन हो जाएगा। सिर्फ ये फाइंड करना है कि जो नंबर ऐड हुआ अलेवेंथ वो नंबर कौन सा है आपका, ठीक है, ये आप लोग खुद करोगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका एट। एट क्वेश्चन में आपके पास उसने यही कहा कि आपके पास क्या अर्थमेटिक मीन दिया हुआ है नाइन्टी एट आइटम्स का और आपके पास जो है फिफ्टी आता है उसका मीन, ठीक। उसके बाद उसने टू आइटम्स जो हैं उसमें लेफ्ट आउट हुई हैं, ठीक है, लेफ्ट आउट हुई हैं तो आपने रह गई थी जो आपने कैलकुलेट की है वैल्यूज़ उसमें से दो वैल्यूज़ रह गई थी, तो आपके पास वो दो वैल्यूज़ आप अपने समेशन में ऐड करोगे और फिर टोटल वैल्यूज़ हो जाएंगी हंड्रेड। उस हंड्रेड वैल्यूज़ का आप मीन निकाल के बताओगे क्या आएगा। देखो ये कैसे सॉल्व हुआ हुआ है। पहले नाइन्टी एट ऑब्जर्वेशंस थी, क्यों नाइन्टी एट थी? क्योंकि दो वैल्यूज़ रह गई थी। अब वो दो वैल्यूज़ भी आपने ऐड करनी है, उसके बाद अपना मीन निकालना है और देखना है वो क्या आता है।
ठीक है? उसके बाद है आपके पास यहाँ question number nine. Question number nine में आपके पास क्या है? क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको दिया हुआ है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें आपको हाइट दिए हुए और स्टूडेंट दिए हुए। जो हाइट है वो आपके पास क्या है? एक्स है, और नंबर ऑफ स्टूडेंट आपके पास एफ है। अब देखो मैंने एक्स और एफ का कॉलम बनाया। अब आपने क्या करना है, एक्स और एफ की वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करनी है, उसका सम करना है और सिंपल फार्मूला लगा के इसको सॉल्व करना है। जैसे यहाँ पर 64 मल्टीप्लाई बाय 4 होगा, जो आंसर आएगा वो लिखोगे। 65 मल्टीप्लाई बाय 9 होगा वो लिखोगे। अब इसी तरह अप टू सोन एंड तक आप जाओगे 73 मल्टीप्लाई बाय 2 तक। अब जो ये कॉलम ऐड होगा आपके पास, ये डिवाइड करना है आपने फ्रिक्वेंसी के जो कॉलम है उसका जो टोटल आएगा उसके साथ। सेम एज आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन। टेन क्वेश्चन में भी आपके पास यही है, आपने पहले इसका मीन निकालना है और इसमें सेकंड पार्ट में उसने कहा है आपने क्या निकालना है सेकंड पार्ट में इसका, आपने सम ऑफ डेविएशन निकालना है। सम ऑफ डेविएशन कैसे निकलता है, लास्ट वाला कॉलम देखो, एक्स माइनस एक्स बार का सम करो तो वो जीरो के इक्वल आना चाहिए, वो सम ऑफ डेविएशन होता है। इसमें आप एफ भी मल्टीप्लाई करो क्योंकि ये फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, मैंने पहले आपको बताया था। यहाँ से एक्स माइनस एक्स बार का कॉलम आएगा, जो कॉलम आता है उसके साथ आप एफ को मल्टीप्लाई करोगे। ये चीज़ याद रखना कि इसमें एफ को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। फिर सम ऑफ डेविएशन निकल जाएगी। ये मैंने सारा पैटर्न बनाया हुआ है, कैलकुलेट आपने खुद करना है और मुझे भेजना है, चेक करूँगी मैं, ठीक है। फिर कोई कंफ्यूजन होती है तो आप लोग मुझे पूछें, मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट आप देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number eleven. Next question आपके पास आ गया क्वेश्चन नंबर अलेवन है, जिसमें निकालना आपने अर्थमेटिक मीन है, एक डायरेक्ट मेथड से और एक शॉर्टकट मेथड से। अब देखो शॉर्टकट मेथड का भी फॉर्मूला लिखा है और डायरेक्ट मेथड भी लिखा है। डायरेक्ट मेथड में सबसे पहले आपने क्या किया, इसमें से एक्सेस फाइंड किया। एक्स फाइंड करने के बाद आपने एफ और एक्स निकाला, एफ ऑफ एक्स निकाल लिया, ठीक है। यहाँ पर एस नेक्स्ट आपके पास जो मैंने डी निकाला है वो शॉर्टकट का फार्मूला है आपके पास, जिसमें डी आता है आपके पास। डी कैसे निकलता है, एक्स माइनस ए। अब आपने सबसे पहले डी निकाला, मैंने इसमें से एज्यूम वैल्यू ले ली है थर्टी फाइव, यानी मैंने जो एक्सिस थे एक्स में से एक रैंडम वैल्यू लेनी थी, जो एज्यूम वैल्यू होती है जिसे मैं ए कह रही हूँ, जो ए होता है वो आपने, मैंने यहाँ पर थर्टी फाइव ली, आप कोई और भी ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ से डी की वैल्यूज़ निकाली। डी की वैल्यू निकालने के बाद जो डी की ऑब्जर्वेशंस आई थी उसे एफ के साथ मल्टीप्लाई किया है। उसे एफ के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास जो चीज़ आई है वो देखो आपके पास क्या आया है। यहाँ पर आप कॉलम में अपने देखें, ये देखें कैसे मल्टीप्लाई हुआ। यहाँ पर माइनस थर्टी था, इसको मल्टीप्लाई किया फाइव, आपने फाइव से, फ्रीक्वेंसी फाइव से, फिर माइनस ट्वेंटी था उसे मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व से, ये वैल्यूज आएंगी। अब इसका जो सम आएगा फिर आपने अकॉर्डिंग टू दिस यहाँ पर फॉर्मूले में लगाना है, ठीक। नेक्स्ट आपके पास है question number twelve. Question number twelve आ गया आपके पास, इधर ही बिठाएं।
अब देखिए यहाँ पर आपके पास है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो कि सिंपल है आपके पास, आपने एक्स निकाला और उसको सिंप्लीफाई किया और सॉल्व कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वेटेड एवरेज वाला, उसमें भी सिंपल आपको वेट दिया हुआ था और मार्क्स दिए हुए थे, आपने क्या किया इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया और वेटेड का फॉर्मूला लगा के इसे सॉल्व कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन भी सेम एज इट इज़ है आपका, ठीक है। वेट के साथ आपने सिर्फ वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना है। आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये फिफ्टीन है आपके पास, इसमें आपने ए बी और सी की जो कैटेगरी दी हुई है, ए की वेट को लेके इन तीनों को अलग अलग सॉल्व करके आपने marks A, marks B, marks C ये वैल्यूज़ निकालनी और मीन निकालने के बाद आपने बताना है सबसे अच्छा रिजल्ट किसका है, ठीक है, किसका जो है वह सबसे अच्छा रिजल्ट है, कौन स्कॉलरशिप ले सकता है। अब ये किस तरह से करना है, पहले आपने W को A से मल्टीप्लाई करना है, यानी A के कॉलम में फोर को सिक्सटी थ्री से, फिर थ्री को सिक्सटी फाइव से मल्टीप्लाई करना है, ये A वाला कॉलम अलग हो जाएगा। इसी तरह फिर B के साथ आपने W मल्टीप्लाई करना है, फिर C के साथ करना है और इन सब का सम अलग अलग आएगा और अलग अलग आप फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व करोगे।